Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज की डेट में हम लोग बात करेंगे regarding two of the crypto जो मार्केट में अवेलेबल है। दोनों crypto का प्राइस यहाँ पे वन डॉलर के नीचे चल रहा है। यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे रिगार्डिंग XRP. XRP को लेके हमारी क्या स्ट्रैटेजीज बिल्ड ऑन हो रही है, क्या चीज हम लोग देखते हैं till the next bull run and उसके आगे क्या प्लान है हमारा। जहां पे हम लोग बात करते हैं short term and long term plan for XRP, वो आपके साथ डिस्कस करेंगे एंड साथ ही डिस्कस करेंगे रिगार्डिंग vechain. vechain का खुद का एक नया वॉलेट सामने आया, अब वो आप कैसे यूज कर सकते हो, कैसे आप सेटअप कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी आपको समझाएंगे इसी वीडियो में। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को भी अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम लोग बात करते हैं regarding the next bull run, although crypto market में काफी ज्यादा क्रिप्टोज यहाँ पे अवेलेबल हैं, बट एक crypto पे सबकी नजरें XRP. XRP कितना शूट अप होता है till the next bull run, कितने रिटर्न्स वो हम लोगों को देता है ऑन are investment, उस पे सबकी नजरें टिकी हुई हैं। XRP is probably one of the crypto in the entire cryptocurrency market जिसको यहाँ पे एक लीगली एक crypto बोला गया। यस, काफी टाइम से यहाँ पे एक लॉ सूट चल रहा था बिटवीन ripple एंड एसईसी, जिसका फाइनल वर्डिक्ट आया almost in favour of Ripple. अब ऑलमोस्ट हम यहाँ पे इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि पार्शियल आया in favour of Ripple and partial गया in favour of SEC. But जितना भी आया in favour of Ripple, that was more than enough for XRP to shoot up in the upcoming bull run. But उसी के साथ साथ let us not forget, यहाँ पे एक और लॉ सूट चल रहा है between Brad Garlinghouse and SEC, जिसका यहाँ पे बोला जा रहा है कि it might come again in favour of Brad Garlinghouse and again हम लोग यहाँ पे एसईसी को हारते हुए देख सकते हैं। बट क्या सारी चीजें चल रही हैं, इन सब चीजों के बीच में क्या स्ट्रैटेजीज हमारी होनी चाहिए फॉर XRP, XRP का कहां तक प्राइस जा सकता है, जिसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। XRP किन चीजों में काम कर रहा है वो जानना भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जहां पे हम लोग बात करते हैं आर crypto पोर्टफोलियो, जितने भी क्रिप्टोज हैं हमारे पोर्टफोलियो में उसमें अपडेटेड रहना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलते एक बार कॉइन गेको ऐप में मार्केट का हाल देख लेते हैं एंड बात करते हैं रिगार्डिंग XRP एंड उसके बाद बात करेंगे रिगार्डिंग vechain, जिनका खुद का वॉलेट आया है, आप लोग कैसे डाउनलोड करके उसको यूज कर सकते हो वो भी आपको एक्सप्लेन करेंगे। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन गेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down point three percent, BTC is down point five percent, ETH is down point nine percent. यहाँ पे हम बात कर रहे हैं नंबर फिफ्थ crypto की, जहां पे हम बात करते हैं XRP की। करंट प्राइस की बात करें तो 50 सेंट्स के आसपास ये चल रहा है, 0.1% अप है in the last 24 hours. Year till date अगर आप कंपेयर करते हो 19.4% अप है। बात करें मार्केट कैप रैंकिंग की, यस करंटली जो मार्केट कैप रैंकिंग है XRP की that is in number fifth position, जहां पे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं XRP को to be in the top 3 when it comes to the next bull run. वहां पे ये इंपॉर्टेंट है जानने के लिए कि क्या-क्या चीजें हैं जो यहाँ पे ripple कर रहा है, कौन-कौन सी पार्टनरशिप्स यहाँ पे ripple कर रहा है जिसकी वजह से XRP का प्राइस जो है वो काफी ऊपर जा सकता है।
अब हम सब लोगों को ये तो पता है कि XRP का क्या यूज केस है, जहां पे उसको यूज करा जाता है फॉर क्रॉस बॉर्डर पेमेंट। हाल फिलहाल में एक न्यूज सामने आई थी फ्रॉम अफ्रीका, जहां पे बात हो रही थी ripple के टाई अप्स की, एंड वो हमने आपसे शेयर करा था in our Telegram channel as well. But उसी के साथ साथ एक और न्यूज निकल के सामने आई है फॉर ripple, एंड ये काफी मेजर अनाउंसमेंट हो सकता है as soon as this partnership moves ahead. But उस न्यूज में जाने से पहले आपको ये भी एक्सप्लेन करें, ripple जो आज के टाइम में काफी पार्टनरशिप्स कर रहा है, जहां पे XRP का यूज केस हमें ग्रो होता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पे बहुत सारी पार्टनरशिप्स है जो ripple कर सकता है। जहां पे हम बात करते हैं फ्यूचर की, जहां पे हम लोग बात करते हैं days after the upcoming bull run, वहां पे भी ripple काफी अच्छी पार्टनरशिप्स कर सकता है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन जरूर बनता है, क्या XRP यहाँ पे एक नया ऑल टाइम हाई बना के वापस से नीचे आएगा? श्योरली अगर हम crypto मार्केट को देखें, ये ट्रेंड मार्केट में हमेशा चलता रहा है। बट इसी के साथ साथ एक ट्रेंड की पहले हम बात करते हैं एंड फिर चलते हैं उस न्यूज आर्टिकल में जहां पे बताया गया है रिगार्डिंग दिस पार्टनरशिप। अब यहाँ पे हम फॉर द टाइम बीइंग अगर यहाँ पे हम बिटकॉइन को देखें एंड बिटकॉइन ने क्या चीजें करी है उसके बारे में थोड़ा समझें तो आपको थोड़ा अच्छे से हम लोग एक्सप्लेन कर पाएंगे। बिटकॉइन का यहाँ पे हमने मैक्सिमम चार्ट ओपन करा, जहां पे हम बात करते हैं बिफोर दी Bull run. यहाँ पे आप देख सकते हो price of bitcoin was somewhere around two hundred dollar starting के टाइम में, एंड एक पंप आया, उसके बाद btc का प्राइस जो है वापस नीचे गया, but it did not fell down to three digit numbers. उसके बाद 2021 में एक पंप देखने को मिला, वहां से भी नीचे आया, but again it did not fell down to four digit number, जहां पे हमने प्रीवियसली यहाँ पे देखा एक लो बनाया जो बिटकॉइन ने, that was somewhere around fifteen thousand five hundred dollars level. उससे पहले अगर हम लोग बात करें, एक पंप से पहले अगर हम लोग बात करें, पिछले Bull run से पहले हम लोग बात करें, वहीं पे XRP का प्राइस जो है वो टच हुआ था समवेयर अराउंड थ्री थाउजेंड डॉलर्स के आसपास। बट उससे भी पहले Bull run की अगर हम लोग बात करें, बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे कुछ डॉलर्स में था, थ्री डिजिट डॉलर्स में था। वही चीज हो सकती है XRP के साथ। आज के टाइम में XRP का प्राइस इज अराउंड फिफ्टी सेंट्स, जहां पे हम लोग बात करते हैं अपकमिंग Bull run की। यस, हम लोग यहाँ पे टारगेट एक जरूर लेके चलते हैं और समवेयर अराउंड फाइव टू टेन dollars के आसपास। अब क्या हमारे टारगेट्स हैं वो भी आपसे डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे ये जानना जरूरी है कि नेक्स्ट Bull run के बाद जब मार्केट में एक लो बनेगा फिर से, जहां पे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट बेयर सीजन की, वहां पे XRP कितना फॉल हो सकता है, क्या XRP फॉल हो सकता है अगेन टू दी लेवल जहां पे हम लोग बैठे हैं। ये एक फूड फॉर थॉट है जो आप लोगों ने खुद ब खुद सोचना है। हम लोग यहाँ पे ये नहीं मानते कि XRP का price can actually come to fifty cents ever again. जहां पे हम लोग btc की बात करते हैं, btc का प्राइस हम लोग नहीं देखते हैं at coming below nine hundred dollars. Nine hundred dollars में अगर btc आया तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि पूरे crypto मार्केट का क्या होगा। वहीं पे XRP का price coming back to fifty cents possibility नजर नहीं आती है जहां पे हम बात करते हैं long run की। बट फिलहाल बात करते हैं ripple की पार्टनरशिप को लेके, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हम लोगों को समझने के लिए कि ripple यहाँ पे एक्चुअली कर क्या रहा है। जहां पे बात हो रही है, यहाँ पे एक आर्टिकल आप साइड में पढ़ सकते हो, Ripple wants to turn every e commerce company into a crypto company. And in today's online ecosystem, staying ahead for the curve is crucial for merchants looking to maximize their reach and potential profit.
अब यहाँ पे जहाँ पे बात होती है, जहाँ कहीं पे भी बात होती है रिगार्डिंग क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स, आज के टाइम में एक थॉट माइंड में जरूर आता है, क्या यहाँ पे XRP का यूज हो सकता है? Well, Ripple as a company कहीं ना कहीं पार्टनरशिप ग्रो कर रही है, कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट एवरी डे हमें एक पार्टनरशिप नजर जरूर आती है Ripple की, बट उसी के साथ साथ यहाँ पे टाइम जरूर लगेगा Ripple को to do all the partnership जो वो पॉसिबली कर सकता है। एंड ये partnership slowly and steadily grow होती रहेंगी। जहां पे हम लोग बात करते हैं ई कॉमर्स कंपनी की, एंड इसी के साथ साथ कुछ छोटी कंपनीज के बारे में भी यहाँ पे XRP या Ripple सोच रहा है उनके साथ पार्टनरशिप्स करना। वेल why not, क्योंकि यहाँ पे जो यूज केस है XRP का वो है ही इतना इंटरेस्टिंग, जहां पे क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स में XRP को यूज करा जाता है। Yes, the partnerships are endless and इस चीज को सब लोग अग्री करेंगे। जहां पे हम XRP को देखते हैं to reach a new high, उसी के साथ साथ हम लोग देखते हैं यहाँ पे XRP का price to continue growing up in the future. जहां पे हम लोगों की स्ट्रैटेजी यहाँ पे बहुत ज्यादा सिंपल है, ये हम लोगों को पता है कि 50 सेंट्स शायद XRP वापस कभी भी ना वापस आए, करंट लेवल से श्योरली थोड़ा नीचे जरूर जा सकता है, जहां पे हम बात करते हैं ओवरऑल crypto मार्केट की। बट जैसे ही एक बार बुल रन में XRP एंटर होगा, एंड जैसे कि हम हर बार बोलते हैं XRP for the very first time will free flow in the cryptocurrency market, जहां पे वो पहली बार Bull Season देखेगा without any added pressure on top of it. वहां पे XRP कहां तक जाता है ये बहुत बड़ा पॉइंट है। काफी लोग यहाँ पे बहुत हाइपोथेटिकली बहुत बड़ा टारगेट लेके चल रहे हैं जरूर XRP का, एंड लेना भी चाहिए क्योंकि यहाँ पे XRP का यूज केस इतना इंटरेस्टिंग है। बट उसी के साथ साथ थोड़े रियलिस्टिक टारगेट भी हमारे होने चाहिए। यस we agree कि यहाँ पे पार्टनरशिप बहुत ज्यादा जरूरी है XRP को लेके, यस we agree कि इसका यूज केस काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, बट उसी के साथ साथ अगर यहाँ पे बात करें सप्लाई ऑफ XRP, तो वो भी काफी ज्यादा है। Let us not forget that. I myself have XRP in my portfolio, but उसी के साथ साथ एक realistic price target for the upcoming bull run बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे फिर वो कोई भी crypto आपके पोर्टफोलियो में क्यों ना हो। जहां पे हम XRP का प्राइस देखते हैं to be somewhere around five to ten dollars, seven dollars, कहीं ना कहीं एक ऐसा प्राइस है जहां पे most of us will agree कि XRP पहुंच सकता है बहुत easily in the upcoming bull run. But वहां से जब मार्केट वापस नीचे फ्लो करेगी एंड XRP का प्राइस भी नीचे आएगा, कहां तक हम लोग XRP का प्राइस देखेंगे? Should we accumulate all the XRP आज के टाइम से, जहां पे हम कुछ XRP को यहाँ पे रखेंगे for the next bull run and कुछ XRP का हम होल्ड करके चलेंगे फॉर the future. And यही स्ट्रैटेजी काफी यहाँ पे बिटकॉइन होल्डर्स जो है वो फॉलो करते रहे। बिटकॉइन को एक लेवल में उन्होंने परचेज करा जो काफी टाइम पहले था, जब शायद आप और मैं इंटरेस्टेड नहीं थे इन बाइंग बिटकॉइन, वहां पे उन लोगों ने परचेज करा। आज के टाइम तक उन्होंने बिटकॉइन को सेल ऑफ नहीं करा। सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स तक बिटकॉइन गया था, they did not sell off their bitcoin, उन्होंने हाथ तक नहीं लगाया अपने वॉलेट को जहां पे उन्होंने बिटकॉइन होल्ड करके चल रहे। एंड आज के टाइम में भी वो होल्ड करके चल रहे because they trust the future. And वहीं पे जहां पे हम लोग बात करते हैं XRP की, yes one of the crypto in the cryptocurrency market, जिसको हम बोल सकते हैं legalise crypto, a crypto with a unique use case scenario जो उसके साथ है, एंड अ crypto जो काफी ज्यादा पार्टनरशिप्स कर सकता है इन द फ्यूचर।
हमारे भी ऐसे कुछ ना कुछ प्लान ज़रूर बन रहे हैं आज के टाइम में XRP को लेके, जहां पे हम और एक्यूमुलेट करने की सोच सकते हैं XRP को। One lot for the upcoming bull run and the second lot for a long term, जहां पे हम लोग देखते हैं XRP का price to just skyrocket. And ये स्ट्रैटेजी के बारे में आप लोग भी सोच सकते हो। If you are interested in XRP, अगर आप लोगों ने परचेज करके रख रखा है, अगर नहीं भी परचेज कर रखा है तो XRP के बारे में और रिसर्च आप लोग कर सकते हो यहाँ पे। Now let us come to the second crypto जिसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं आज के टाइम में, इस vechain, एक ऐसा ब्लॉकचेन जो काफी अलग है from the rest of the blockchain जो मार्केट में काम करता है, because ये काम करता है on supply chain management. One of the crypto जो काफी अच्छे खासे अपडेट्स हाल फिलहाल में लेके सामने आया, and one of the update was coming up with a new wallet. VeChain का पुराने वॉलेट के बारे में हमने कई बार बात करी, जहां पे वी थॉर वॉलेट हम लोग भी यूज करते थे, जहां पे आप vechain स्टोर करके रख सकते हो एंड बदले में आपको V Thor crypto, V Thor token यहाँ पे आपको एक्यूमुलेट होते रहते हैं। वहां पे स्टेक करने की कोई जरूरत नहीं, all you need to do is keep your VeChain in that wallet. अब यहाँ पे एक अपडेटेड वॉलेट जरूर सामने आया जिसका नाम है we world, and ये आप साइड में देख सकते हो, हम लोग भी यहाँ पे डाउनलोड कर रहे हैं। If you have VeChain, अगर आपके पास कोल्ड स्टोरेज वॉलेट नहीं है, you can use this wallet to keep your VeChain with you. अब ये करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। जहां पे हम लोग बात करते हैं काफी ज्यादा एक्सचेंजेस की, एक्सचेंज हम लोग भी काफी अलग अलग यूज करते हैं, बट जहां पे क्वेश्चन आता है कि हम अपने क्रिप्टोज कहां संभाल के रखते हैं, we keep all our cryptos in our cold storage wallet, जो कभी भी हम शेयर नहीं करते हैं, and we do not have any plan of sharing those wallet along with anybody in this world. And यहाँ पे आप लोग अगर कोल्ड स्टोरेज वॉलेट नहीं परचेज कर सकते हो, vechain का खुद का वॉलेट है जहाँ पे ये बोलता है सेल्फ कस्टडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये हम लोग भी जानते हैं। यहाँ पे आप करते हो गेट स्टार्टेड में क्लिक, अगर आपको इंपोर्ट करना है, अगर आप पुराना वॉलेट यूज़ करते हो वहाँ से आप इंपोर्ट भी कर सकते हो, otherwise you can create a new wallet. And यहाँ पे आप ऊपर क्लिक करके देख सकते हो कौन कौन से सीड फ्रेजेस, सीक्रेट फ्रेजेस आपके हैं, एंड वहाँ उसी के साथ साथ यहाँ पे आप क्लिक करके आप यहाँ पे बैकअप में क्लिक कर सकते हो। फिर आप करते हो बैकअप एंड यहाँ पे आपसे ये बोलता है कि कंफर्म करो अपने यहाँ पे फ्रेजेस, कौन सा वर्ड है नंबर थ्री में, कौन सा वर्ड है नंबर नाइन में, कौन सा वर्ड है नंबर ट्वेल्व में। अब ये बहुत रैंडम होता है, so you need to select जो भी आपके सीड फ्रेजेस हैं अकॉर्डिंगली। अब यहाँ पे ओपन हो जाता है आपका वॉलेट, एंड वॉलेट आप यहाँ पे देख सकते हो अभी दो ही crypto आप यहाँ पे स्टोर करके रख सकते हो, namely VeChain and V Thor. इसी के साथ बात करें इस वॉलेट में क्या अलग है, इस बार आप यहाँ पे एनएफटी भी स्टोर करके रख सकते हो अपने पास, and that is what everybody wants, जहाँ पे एक ब्लॉकचेन की सारी एक्टिविटीज आप स्टोर करके रख पाओगे। या श्योरली यहाँ पे काफी ज्यादा टोकन्स हैं वो यहाँ पे ऐड ऑन होंगे जो प्रीवियस वॉलेट पे हमें देखने को मिलते थे, बट हाल फिलहाल के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है, काफ़ी इन्होंने फीचर्स यहाँ पे चेंज करे, काफ़ी लुक एंड फील चेंज करा है इस वॉलेट का। अदर देन that yes, एक चीज़ यहाँ पे फॉर श्योर है कि आपके क्रिप्टोज आपके पास सेफली स्टोर होके रहेंगे, and that is what everybody wants. अगर आप लोग भी अपने क्रिप्टोज को सेफली सिक्योरली होल्ड करके रखना चाहते हो, वी वुड हाईली रिकमेंड कि storing your cryptos in a cold storage wallet rather than a hot wallet. Hot wallet उनके लिए है जो पैसे स्पेंड नहीं करना चाहते हैं एंड फिर भी अपनी कस्टडी में लेना चाहते हैं अपने क्रिप्टोज को।
Just in case if you do not want to spend money, काफ़ी क्रिप्टोज हैं जिनके खुद के वॉलेट हैं। चाहे हम यहाँ पे बात करें कार्डानो की, खुद का वॉलेट उनके पास है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें vechain की, आपके सामने है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एवेक्स की, खुद का वॉलेट उनके पास है। हॉट वॉलेट की हम लोग बात कर रहे हैं। But yes, if you are using a cold storage wallet, काफ़ी कोल्ड स्टोरेज वॉलेट के ऑप्शन यहाँ पे मार्केट में अवेलेबल है एंड कुछ लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। If you are interested in buying any of the cold storage wallet, please go and buy them, because वहाँ पे आप अपने क्रिप्टोज को सेफली एंड सिक्योरली होल्ड करके चल सकते हो फॉर अ long run. जहाँ पे आपके क्रिप्टोज आपके पास सेफली एंड सिक्योरली रहते हैं, then you can say कि हम लोग अपने क्रिप्टोज को नेक्स्ट Bull Run में अच्छे खासे प्रॉफिट में निकालेंगे। And rather than holding a crypto for a long term in any of the exchange, जिसके बारे में कभी भी कोई भी न्यूज आ सकती है, इट इज फॉर श्योर कि हम लोग एक रिस्क तो एलिमिनेट करके चले जो हम कर सकते हैं, जो हमारे हाथ में, that is taking custody of your cryptos, of your investment. ये करना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना है कि आप रिसर्च करके सही क्रिप्टोज में invest करें। सो गाइज, ये थे कुछ updates regarding vechain. VeChain का खुद का वॉलेट आया, सो वी थॉट कि आप लोगों को बताया। एंड उसी के साथ साथ XRP की ट्रेडिंग के बारे में, जहां पे हम एक लॉट जो परचेज कर चुके हैं for the upcoming Bull Run, एक लॉट हम लोग और परचेज करना चाह रहे हैं फॉर अ long run, जहां पे हम लोग देखते हैं XRP का price not to come back to 50 cents, वहीं पे हम लोग काफी अच्छी ग्रोथ देखते हैं, क्योंकि काफी ज्यादा पार्टनरशिप जो है वो ripple कर सकता है in the future, even after the Bull Run जो आने वाला है in the cryptocurrency market. And we should be prepared for the future. जहां पे हम लोग बिटकॉइन को मिस आउट कर चुके हैं पहले भी, वहां पे हम लोग XRP को डेफिनेटली मिस आउट नहीं करना चाहेंगे। आप लोगों के क्या थॉट्स हैं रिगार्डिंग द सेम, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद दैट सेड गाइज, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.